वृक्षवन के प्राचीन भारतीय जंगल की गहराई में, जहां पौराणिक जीव स्वतंत्र रूप से विचरण करते थे, हर्षवर्धन, एक निडर योद्धा, अपनी वफादार गाय श्रीमती को अंधेरी रात में मार्गदर्शन कर रहा था। चांद घने बादलों के पीछे छिप गया, पेड़ों पर एक भयानक छाया डाल रहा था। जैसे जैसे वे चलते गए, पत्तियों की नर्म सरसराहट और भेड़ियों की दूर से आती चीख ने सन्नाटा तोड़ दिया। हर्षवर्धन के तीखे कानों ने हर आवाज को पकड़ लिया, उसकी इंद्रियां पूरी तरह सतर्क थीं। अचानक एक हल्की गुनगुनाहट हवा में भर गई, जो तेज होती जा रही थी। मायावी, रहस्यमय राक्षस अंधेरे से उभरा। उसकी आंखें दुष्ट इरादे से चमक रही थीं। तुम्हारी गाय मेरी सेवा करेगी, मायावी ने व्यंग्य किया। हर्षवर्धन ने अपनी तीखी तलवार खींची, जिसकी स्टील चमक रही थी। कोई भी बुराई श्रीमती को छू नहीं पाएगी। मायावी श्रीमती को अपने साथ लेकर गायब हो गया। हर्षवर्धन अपनी तलवार चमकाते हुए आगे बढ़ा। राक्षस ने मुड़े हुए अलौकिक वृक्षों का निर्माण किया। निडर होकर हर्षवर्धन ने वृक्षों को चीर डाला। जंगल हिल गया और मायावी की शक्तियां क्षीण हो गईं। एक अंतिम प्रहार के साथ हर्षवर्धन ने राक्षस के मूल को चकनाचूर कर दिया। श्रीमती फिर से प्रकट हुई। भोर होते ही वे दोनों जंगल से बाहर निकल आए। हर्षवर्धन के अटूट साहस की जीत हुई थी। श्रीमती ने हर्षवर्धन का हाथ चूमा। उनका बंधन अटूट रहा। तुम्हारी आंखों में श्रीमती मैं वफादारी देखता हूँ। साथ मिलकर हम छायाओं पर विजय प्राप्त करते हैं। उनकी किंवदंती बढ़ती गई। रहस्यमय जंगल हर्षवर्धन की बहादुरी की कहानियां सुनाता रहा। वर्षों बीत गए, लेकिन हर्षवर्धन और श्रीमती अविभाज्य रहे। उनका बंधन साहस और वफादारी की आग में मजबूत हुआ। एक रात जब वे वृक्षवन से गुजर रहे थे, पेड़ों ने कृतज्ञता की फुसफुसाहट की। मायावी का अंधकार परास्त हो गया था। हर्षवर्धन मुस्कुराए, हमारा बंधन हमेशा हमारी रक्षा करेगा। हर्षवर्धन और श्रीमती हमेशा के लिए एकजुट, हमेशा के लिए बहादुर।